नामास्ते कैसे वाप, I hope आप सब ठीक होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे और पिछली बार मैंने एक केप का रियूज बताया था जो आपने काफी प्यार दिया है तो आज मेरे पास एक वरोड जैकिट की केप हैं तो आज इसका भी बहुत ही प्यारा रियूज करने जा रही हूँ तो वीडियो पर बने रहे हैं और वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो चेनल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरू करेगा तो बढ़ते हैं अपने वीडियो की और तो देखिए यहाँ पर मैंने ले ली है पूराने जेकिट की केप और केप काफी प्यारी है और इसका कलर भी बहुत प्यारा है और कपड़ा भी बहुत सोप्ट है तो आज इसकी का रियूज करेंगे और पेले वाले रियूज को भी आपने काफी पसंद किया है तो इसके लिए मैं दिल से आपको धनिवाद देना चाहती हूँ और इसके बाद में देखिए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो मैं उसकी लिंक भी डाल दूँगी आप जरूर देखिएगा तो देखिए कि आपको इस परकार हम डबल फोल्ड कर देंगे और यहा किट के साथ में अटेज करती है स्केप को और जिपर हमें नहीं निकालनी है ऐसे ही रखनी है उसका पी बहुत ही प्यारा यूज होगा इसके साथ में तो देखिए यहां पर मैंने एक सीधी लाइन ड्रो कर दी है अब इसी लाइन के उपर हमें कपड़े की कटिंग करनी देंगे अभी इसका कुछ काम नहीं है पहले हम च्ट Shankवाले परो लेंगे और अब हमें क्या करना आए है यहां से कपड़ा थोड़ा सा फोड करते हुए सिलाई लगां नहीं होगी तो इसको हम साइड compatible रखेंगे अभीस का काम नहीं है पहले इसका काम कर लेते हैं तो देखिए इस परकार कपड़े को थोड़ा-थोड़ा फोल्ड करेंगे और यहां पर सिलाई लगाएंगे तो अगर आपकी सिलाई मशीन इस पर चल रही हो तो आप सिलाई मशीन से भी सिलाई लगा सकते हो और अगर आपकी सिलाई म बनाना चाते हैं, वो बना सकते हो, पर मैंने यह यहां पर यह बटन और इसका मुह बना कर देखा, तो मेरी बेटी को यह पसंद नहीं आया, क्योंकि उसी के लिए मैं बना रही थी, तो उसको यह चोटा सा टेडी पसंद है, जो उसके टी-शट के साथ अटेज हुआ, आया थ साथ में इसी प्रकार के प्यारे प्यारे बहुत सारे आइटम आते हैं तो आप उनको समाल कर रख सकते हो इस प्रकार अठेज कर सकते हो किसी भी चीज में यूज ले सकते हो तो यहां पर सिलाई लगा कर मैंने छोटे से टेडी को यहां पर अठेज कर दिया हैं फिर बड़े वाला पीस लेंगे उसको double fold करेंगे और उसके उपर इस परकार set करके रखेंगे उपर से एक इंच नीचे की तरफ और यहाँ पर हमें सिलाई लगानी होगे तो देखी है यहाँ पर सिलाई में लगा दूँगी सिलाई मशिन से आप चाहो तो हाँ से भी सिलाई लगा सकते हो तो देखे हैं, यहां पर मैंने सिलाई लगा दी हैं और हमारा छोटा सा प्यारा सा पोकेट बन कर तयार हो गया है अब बारी है इस ziper की तो देखे यह ziper जैकित के साथ मैटेज होती है तो देखेए साइड में से, यहां पर थोड़ा सा कट लगाएंगे ताकि यह runner है तो इसमें आसानी से अंदर चला जाएं यहां पर मैंने छोटा सा cut लगाया है केची की साहिता से जिसे यह runner इसके अंदर चला जाएगा और यह हमारे बीना मेनत की जिपर लग जाएगी यहां पर कुछ मेनत नहीं है लगी लगाई जिपर है और सिर्फ हमें यहा पर थोड़ा सा cut लगा कर इसको अंदर यह runner डालना है तो अभी मैं आपको runner डाल के दिखाती हूं तो देखिए यहां पर मैंने runner इसके साथ डाल दिया है इसके अंदर सोरी और अब इसको सीधा उल्टा कर देंगे तो उल्टा करने के बाद में देखिए यहां नीचे करेंगे और नीचे वाले कपड़े को इससी परकार फोल्ट करेंगे और कि दोनों को साथ में लगा देंगे जिससे हमारे अंदर भी इस डाइगे और बाहर की तरफ बैसल्टा नहीं दिखेंगी और हम इसको दोनों तरफ से यूज़ कर सकते हैं तो देखिए आना पर चाही इसकी सिलाई लगाए थी अब चाहो तो हाथ से भी इसकी सिलाई लगा दे और इसके बाद में साइड की सिलाई लगा देंगे देखिए साइड में हमें कुछ नहीं करना है वैसे भी यहां फोल्ड हुआ कपड़ा है तो यहां पर सीधी हमें सिलाई लगानी होगी तो यहां प आपर में सिलाए लगा दूगी यहां उपर तक सिलाए लगाने होगी और जहां से हमने रणनर को डाला है जीप्र को सकत किया है उसको भार निकळना क्या इसको पेक कर देना है, अंदर ही, और सोरी, इसे ही मजा कर दीती हूं आप से, तो देखिए, यहाँ पर में सिलाई लगा दूँगी, इसको अच्छी तरश से मजबूत, और यहाँ पर नोट लगा कर धागे को कट कर देंगे, तो देखिए, सिलाई में लग गई है, अब इसक सीधा कर देंगे देखिए यां से तो देखी जीपर को कोलकर हम इसको सीधा कर देगे और सीधा करने के बाद में आप को कैसा लग रहा हैं आपको बताती हूं देखिए बाइब किस परकार इसका युट कर सकते हों और अब मेरको यहां पर डोरी लगानी है तो आप बीना डोरी के भी आप इस प्रकार क्रजबेक की तरह इसका यूज कर सकते हो और मैं अपनी बेटी के लिए बना रही हूं तो थोड़ा सा तो डेकोर करना पड़ेगा तो देखिए मैंने उसी की फ्रोक की एक डोरी ली है पुरानी फ्रोक की तो बच्चे के एक्सर हम कौप्टेल आते हैं तो इस परकार की डोरी वगियरा बहुती प्यारे प्यारे चीज़े लगी हुए आती हैं जो एक दो बार पेंते हैं तब रखते हो और फिर निकाल कर फैंक देते हैं तो मैं इनको सारी चीजों को सम्माल कर रखती हूं और फिर इ के साथ भी मेच हो रही तो मैंने सुचे चलो यही लगा दूंस यहाँ पर तो यहाँ पर साइड में देख़िए इसको अंदर नहीं दबाएंगे और यहां पर इस पर्स के डोरी बनकर लगकर तरियार हो गई है और अगर आपके पास इस परकार कि डोरी नहीं हो तो आप घर पर दोरी तयार भी कर सकते हो में कपडे की तो देखी ये हमारा एक बीना जीपर वाला पोकिड हो dus जाएगा ये जीपर वाला वाला पोकिड और इसको उल्टा करने के बाद में की उल्टी तरफ से भी हम इसको हूं कर सकते हैं तो उल्टी से यूज करेंगी तब अंदर हमारे दो पोकिट हो रहेंगे और सीधी साथ में यूज करेंगे एक बाहर वाला पोकिट हो जाएगह को एक अंदर वाला फोरें तो देखिए इसको उल्टा यूज करेंगे तब इसकी जीपर नहीं लगेंगी क्योंकि जीपर उल्टी हो जाएगी इसलिए और इस परकार देखिए बाहर वाले पोकेट में आप मोबाइल वगेरा रख सकते हों अंदर वाले पोकेट में आप केश वगेरा और अपने चोटे मिलते हैं और देखिए कितना सोप्ट सोप्ट कपड़ा है दोनों तरफ से यूज हो रहा है और देखिए आप आप भी यूज कर सकते हों अपने छोटे मोठी चीज़ें रखते हुए अब मैं इसको सीधा कर दूंगी और देखिए आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे और आपकी पूरानी केप का भी यूज हो जाएगा तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएगा और अगर थोड़ा भी पसना आया हो तो चैनल को लाइक, शेर, सस्क्राइब जरूर करेगा और अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देख